जहां है गंगा यमुना सरस्वती का संगव वही पर है राजनीती की कई धाराओं का उद्गा देश को दिशा देता एक प्रदेश जहां से नित्रत वुपाता है अक्सरिय देश धेर सारी खबरों का खजाना है उसका प्रदेश हम इन खबरों से करवाएंगे आपको रूबर देखिए भारतिय प्रदोग्य की संस्थान के 54 दिक्सान समारू में मुख्य दिती की रूप में पस्तित देश के सश्री प्रधान मंत्री जी बक्टर के राधा कृष्णन चीर परसन बोड ओप गवर्नांस आई आई टी कानपूर डारेक्टर आई आई टी कानपूर प्रोफिसर अभे कारिंदकर जी फैकल्टी मेंबर्स इस्टुडेंट्स अन्य गणमाने अथितिकन आदनिय प्रधान मंत्री जी का आई आई टी कानपूर के इस दिक्सान समारो में प्रदेश के इस अद्योगिक नगर कानपूर मैं मैं प्रदेश सरकार की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ और आई आई टी कानपूर को 54 दिक्सान समारो के लिए हिर्दे से बधाई देता हूँ अपनी सुपकामनाई देता हूँ हम सब जानते हैं कि गुणोता प्रग तक्नीकी सिक्सा प्रदान करने में हमारे देश के तक्नीकी संस्थानों का एक बहुत महित्वण योगदान है और खास तोर पर प्रदान मंत्री जी ने जो विजन 21 सदी के लिए इस देश को दिया है इसमें उनन इंडियन इस्ट्यूट आप टेक्नोलोजी को इस्ट्यूट आप इंडिजनेस इंडिजनेस टेक्नोलोजी की संग्यादी है सौभाई कुरुप से 21 सदी में हम भारत की और बैस्ट्यूट चुनोतियों का सामना करने में हम सब की क्या भूमिका होनी चाहिए इस दिस से इस सदी की सबसे बड़ी महमारी के दोरान आधनिय प्रधान मंत्री जी ने इस देश को आत्म निर्वर भारत का एक मंत्र दिया है आत्म निर्वर भारत किस परिकलपना को साकार करने के लिए इस देश ने 2020 में अपनी नई राष्टिय सिक्सानीती ही लागो की है जो एक नए भारत की एक नई तस्वीर हम सब के सामने प्रस्तुत कर रही है और मुझे बताते विए प्रसंता है कि उत्तर प्रदेश इस दिश से एक नई पहल आधनिय प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में तीजी के साथ आगे बढ़ रहा है यह हमारा सोभाग्य है कि प्रदेश में आई आई टी कानपूर आई आई टी बिएचियो आएम लखनो जैसी प्रतिष्ठित संस्थाएं वर्तमान में मौजूद हैं जिनके माध्यम से प्रदेश के संस्थाओं को प्रदेश के युवाओं को एक नई मार्कदरसन प्रदान करने में सद्यव साहिता मिलती है और आई टी कानपूर ने तो राज्य सरकार के साथ पारस्परिक सहयोग के अनेक उधारन भी प्रस्तुत किये हैं जाए वह प्रदेश के अंदर आधनिय प्रदान मंत्री जी की मंसा किन रूप सेंटर ओफ एक्सिलेंस स्टार्ट अप की नीती को क्रियानुइत करने की जिस से स्थापित करने की कारवाई रही हो या फिर प्रदेश के अंदर डिफेंस मैनिफेक्चरिंग कोरिडोर में प्रदेश के एक तक्निकी पार्टनर के रूप में सहयोगी प्रदान करने की कारवाई को आगे बढ़ाने का आज मुझे ही बताते हुए प्रसंता है कि प्रदेश ने सुषना प्रदुग्गी के साथ साथ गैर सुषना प्रदुग्गी के छेतर में भी अपनी एक नई स्टार्ट अप नीती 2020 लागो की है राज्य सरकार द्वारा आर्टिफिसल इंटेलिजेंस के छेतर में देश का जो पहला सेंटर ओफ एक्सिलेंस आई आई टी कानपूर के नुएड़ा परिसर में स्थापित करने का नेने लिया था ये केंद्र स्टार्ट अप को बढ़ावा देते हुए पांच वर्सों में दो सो पचास स्टार्ट अप को अपना सहुख प्रदान करेगा ये विवस्ता रक्सा प्रादुगिगी ता किरसी प्रादुगिगी में भी उत्कृष्टा के लिए स्थापित उन केंद्रों के अत्रिक्त है जिने पूर में आई टी कानपूर में राज्य सरकार की सांजिदारी से अस्थापित किया है आई आई टी कानपूर ताई एकेटी यू के द्वारा संयुक्त रूप से केंद्रे इलक्टॉनिक्स और सुष्णा प्रादुगिगी मंत्राले के बित्तु पोशन से एकेटी यू में सुष्णा और संचार प्रादुगिगी मंच अस्थापित किया गया है जिसके मात जिन से एकेटी यू की फैकल्टी और वहां के बिद्ध्यारतियों को ऑनलाइन प्रसिक्शन और सिक्साफी प्रदान की जा रही है आई आई टी कानपूर के साथ वर्तवान में राज्य सरकार ने प्रदेश के अंदर करोना जैसी महमारी की चुनोतियों से सफलता पुर्वक सामना करने के लिए स्कूल आप मेडिकल डिसर्स एंड टेक्नलोजी के नाम पर एक नए सुपर स्पेसिलिटी जिके साथ संस्थान की अस्थापना के लिए अपना सैदान्तिक सहमती दी है प्रदेश के इन कारिक्रमों को आगे बढ़ाएंगी यन केवल इस्कूल आप मेडिकल डिसर्स एंड टेक्नलोजी प्रदेश की स्वास्त चुनोतियों से निपटने में उप्योगी सिद्ध होने के साथ ही राज्य में जिके साथ प्रदुगी के एको सिस्टम के बढ़ावा देने में भी एक महत्तफून भूमिका का निर्वहन करेगा उत्तरप्रदेश ने कोविड प्रवंदर में आदने प्रदान मंत्री जी के मार्क दर्शन में देश के अंदर एक मॉडल अस्थापित करने में काफी हद तक सफलता प्राप्त की और मुझे प्रसंता है कि उत्तरप्रदेश के इस मौडल का ध्यन IIT कानफुर ने उत्तरप्रदेश, नीती, युक्ति और पैणाम के एक विसिस्ट सोथ के माध्यम से भी किया है आने वाले समय में अधने प्रधान मंत्री जी के यो मंसा है कि इन रूप उत्तरप्रदेश ने तकनिकी सिक्षन संस्ताओं की फैकल्टी को सिक्षन देने चात्र चात्राओं के सरवांगिन विकास और उन्हें रोजगारों नमुखी बनाने का मार्क दर्सन प्रदान करने के लिए IIT कानफुर के हम सयोकी अपिक्सा रखते हैं और मुझे बताते हैं प्रसंता है कि आज प्रदेश और देश जिन चुनोतियों से जूज रहा है इन बदली हुई प्रस्तितियों में ब्योसाइक संस्थानों के पाठ्ठक्रम को अपडेट करने कई ऐसे टेड जिनकी वर्त्वान में उप्योक्ता नहीं रह गई है उन्हें उनके स्थान पर आज की नहीं आऊ सकता के इन रूप हम ड्रोन टेक्नलोजी आर्टिफीसियल इंटेलिजेंस रॉबर्टिक्स थ्रीडी प्रिंटिंग साइबर सिक्रोटी इंटेनेट आप तिंक्स जैसे सेक्टर में भी आयाइटी कानपूर के सहयोग के पिक्सार राज्यसरकार करती है और राज्यसरकार ने इस दिसा में प्रदेश के तक्निकी संस्थानों में एक टास्फोर्स का भी गठन किया है मैं आज के सौसर पर एक बार फिर से प्रदेश के इस ओद्योगिक नगर कानपूर में आधनिय प्रदान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ और आयाइटी कानपूर को 54 दिक्सान समारों में हिर्दे से बधाई देता हूँ यहां के जिन इस्टुडेंट्स को आज उनकी डिग्री अवाड की जा रही है हमें विश्वास है कि वहाँ प्रदान मंत्री जी के इस नए भारत की विजन को देश और दुनिया के सामने अपने ग्यान से अपनी दक्सता से प्रस्तुत करने में सफल होंगे आप सब के प्रति मेरी सुपकामनाएं धन्यबाद जैहिन